मुझे बताएं, मियां साहब को हटाने की आप आलमी साजिश हुई थी आपने कहा?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं आज भी कह रहा हूं।
अमेरिका ने अमेरिका ने की थी।
जुल्फकार अली, एक जुमला कहने की एक सेकंड, मैं नहीं कह रहा ये
कह रहे हैं अमेरिका के कहने पर इन लोगों ने मियां साहब को 2017 में निकाला। इसी बात पर तो imran khan ने यही बात जब कही थी तो आपने और वावेला मच गया था पाकिस्तान में। आज आप कह रहे हैं हमारी साजिश जनरल राहिल शरीफ और जनरल फैज ने और जनरल बाजवा।
ओ भाई, वो पढ़ा लिखा नहीं था, अंधा था, या वो पढ़, उसको जानता हुआ तो उनको बल्ला मिलना चाहिए।
जब आप कहते हैं बल्ला दो तो मैं कहता हूं जब बल्ला देते हैं तो आप लोग रोला डाल देते हैं कि बल्ला क्यों दिया, आप तो बल्ले से डरते हैं कि बल्ला होना ही नहीं चाहिए।
नहीं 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 नहीं, ए,
और मेरी बात सुनिए, उसे लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे होगी मियां साहब? वो तो अगर 9-10 मई पे फैसला हो भी जाए तो की फर्क पड़ता है, वो तो अंदर है, और कितना अंदर डालेंगे?
हाँ, अब आ जाए लेवल प्लेइंग। एक सेकंड, इस पे
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज काशिफ अब्बासी ने साबित किया कि वो वाकई बहादुर, सच्चा सहाफ़ी और एंकर है। आज लाइव शो में काशिफ अब्बासी ने नून लीगी मियाँ जावेद लतीफ़ को सामने बिठाकर जैसे छित्रोल की, मैं काशिफ अब्बासी की इस जुर्रत को सलाम पेश करता हूँ। आइए सुनते हैं कि काशिफ अब्बासी ने मियाँ जावेद लतीफ़ की किस बात पर छित्रोल की, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं।
इसी को लेता हूं, आप कहते हैं आलमी साजिश है, इसमें लोकल लोग भी मौजूद थे। अभी आपने कहा यही बात imran khan ने कही कि आलमी अमेरिका की साजिश है, लोकल हैंडलर है। आप दोनों की बात में फर्क क्या है? आप कहते हैं मुझे भी आलमी साजिश से निकाला और लोकल लोग थे, वो भी कहता है मुझे आलमी साजिश से निकाला, मुझे लोकल लोग थे।
फर्क यह है, ए, एक सेकंड, एक, नहीं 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 नहीं, रुक जाए। आप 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 आपने सवाल अब आपने सवाल उठाया, आप टाइम दें, एक सेकंड, आप इसका जवाब लें।
उस पर आप कहते हैं इसको फांसी लगा दो, अपनी बारी आप कहते हैं हम शहीद हैं।
मैं ये कहता हूं कि जो आप जैसे मेरे इंतहाई मोहतरम बात करते हैं ना कि उसको भी निकाला उसको भी निकाला, भाई nawaz sharief को, जुल्फिकार अली भुट्टो को निकालने की वजह यह थी कि उन्होंने पाकिस्तान के लिए सर्व किया, किसी ने एटम की बुनियाद रखी, किसी ने पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाया, किसी ने सी पैक दिया। मगर आप imran khan का बता दें कि उसने पाकिस्तान के लिए किया क्या जो आप पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें उसको हटाती।
डजंट मैटर सर, ये ये एक इरेलीवेंट इशू है कि किसी ने क्या किया। रेलेवेंट इशू ये है कि आपके अंदर जो लोकल हैंडलर थे वो कौन थे?
नहीं नहीं, ये रेलिवेंट है भाई। भाई आप पाकिस्तान के खिलाफ, भाई पाकिस्तान के खिलाफ पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें उस वक्त काम करेंगी जब पाकिस्तान के लिए कोई बेहतरी कर रहा होगा, और जब पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों के एजेंडे पर ही कोई काम कर रहा होगा तो उसको कौन, कौन, क्यों कोई निकालेगा या साजिश करेगा?
लोकल नहीं सर, सर आप तो इश्यूज पे जा रहे हैं ना, मैंने आपकी बात मान ली, मियां साहब ने पाकिस्तान को चीन बना दिया था इसलिए ये हुआ। मुझे बताएं लोकल लोग कौन शामिल थे इसमें? सर लोकल लोग कौन शामिल थे? सर सर मुझे यही बताएं ना, लोकल कौन था, कौन लोकल शामिल थे इस, इस साजिश में?
nawaz sharief को निकालने में
जी जी,
भाई जनरल रहील से लेके जनरल फैज, जनरल बाजवा, ये सारे शामिल थे।
इसी बात पर तो imran khan ने यही बात जब कही थी तो आपने और वावेला मच गया था पाकिस्तान में। आज आप कह रहे हैं हमारी साजिश जनरल राहिल शरीफ और जनरल फैज ने और जनरल बाजवा ने की।
ओ भाई मैं एक सेकंड काशिफ, आपकी मर्जी का सवाल जवाब नहीं मैं दे सकता, माफी चाहता हूं, मगर मैं ये जरूर आपको बता रहा हूं कि क्या बंदियाल से साकिब निसार तक ये सारे करेक्टर इकट्ठे नहीं थे? क्या सादिक और अमीन साकिब निसार ने नहीं कहा था?
सर जरा एस्टैब्लिशमेंट की तरफ आ जाना जिसका आप नाम ले रहे हैं, असल तो वो वो लोग मैनेज करते हैं ना इस तरफ की चीजें।
आज के चीफ जस्टिस, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, यार मेरी बात सुन लो मेरे भाई, एक सेकंड, एक जुमला कहने की एक सेकंड, मैं नहीं कह रहा, ये आप कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा, मैं नहीं कह रहा, ये आप कह रहे हैं।
तो आप कह रहे हैं अमेरिका के कहने पर इन लोगों ने मियां साहब को 2017 में निकाला।
मैं आपको ये कहने लगा हूं, मैं मेरी बात मैं नहीं कह रहा, ये आप कह रहे हैं।
चलो मैंने अमेरिका लगा दिया, अमेरिका ही होगा ना, अमेरिका के अलावा कौन करेगा? आलमी साजिश तो वही करता है।
मैं एक बात करना चाहता हूं, मुझे ये बताएं कि क्या मौजूदा जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने ये नहीं फरमाया कि पाकिस्तान तो क्या दुनिया भर में कोई मुसलमान सादिक और अमीन नहीं हो सकता मासिवाए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की।
और ये बात दुरुस्त है, ये बात ठीक है, कोई इंसान गलती गलती तो होनी।
ज़ात के। तो जो जस्टिस जो जस्टिस साकिब निसार उसको सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट दे रहा था, वो पढ़ा लिखा नहीं था, अंधा था, या वो उसको जानता नहीं था कि मैं क्या फैसला लिख रहा हूं, किसको सादिक और अमीन कह रहा हूं, क्या उसको पता नहीं होना चाहिए था? मगर एक शख्स को लाने की जरूरत थी और उसको सर्टिफिकेट देना मकसूद था।
सर असल मसला सादिक और अमीन और जजेस का नहीं है, आपने जिन लोगों के नाम लिए हैं, एक
उन्होंने कोई रवायात ना देखी, ना इस्लाम को देखा, ना पाकिस्तान के कानून को देखा, और ठप्पे लगाते गए, मोहरे लगाते गए।
आप ये कह रहे हैं कि इदारा यानी एस्टैब्लिशमेंट ने मियां साहब को 2017 में आलमी कुव्वतों को कहने पर निकाला है,
मैं ये कह रहा हूं, आज भी कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि nawaz sharief अगर पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर ना बनाते तो पाकिस्तान की वो मुखालिफ कुव्वतें जो पाकिस्तान को मजबूत होता नहीं देख सकती, nawaz sharief के खिलाफ होने वाली साजिश का हिस्सा ना बनती।
आप ये कह रहे हैं
मैं आज भी ये कह रहा हूं कि अगर nawaz sharief सी पैक का तोहफा पाकिस्तान की पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करने के लिए, पाकिस्तान को इस्तेहकाम देने के लिए, पाकिस्तान की कौम को खुशहाल बनाने के लिए सी पैक का तोहफा ना देते तो पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हरकत में ना आती।
सर, वो वजह आप छोड़ दें, वजह तो आपकी मैंने मियां साहब ने पाकिस्तान को चीन बना दिया, मैंने ये भी मान लिया। ये तो आप ये कह रहे हैं कि 2017 में भी एस्टैब्लिशमेंट आपके खिलाफ थी और 2024 में भी। सर आखिरी सवाल मियां साहब, आखिरी सवाल, आखिरी सवाल सर, आखिरी सवाल मियां साहब, आप ये कह रहे हैं कि 2017 में भी एस्टैब्लिशमेंट मियां साहब के खिलाफ थी और अब भी एस्टैब्लिशमेंट मियां साहब के खिलाफ है और imran khan को सपोर्ट कर रही है अंदर, अंदर के कुछ एलिमेंट्स,
मैंने मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा कि nawaz sharief को निकालने में पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जो उस वक्त की थी वो शामिल थी, आलमी कुव्वतें भी शामिल थी।
यही कहा आपने
मैं ये कह रहा हूं कि आज की एस्टेब्लिशमेंट खुद एहतसाबी अपने अदारे के अंदर कर रही है, जो हम जदोजहद करते रहे उसके समरात आज मिल रहे हैं कि अदारे अदारों में बैठे।
सर। अगर आज कर रही है तो फिर लेवल प्लेइंग फील्ड तो होनी चाहिए ना
मैं कहता हूं उनको बल्ले का निशान भी दें, मैं कहता हूं उनको कंपेन भी करने दें, उसको बाहर आने दें।
सर। एक सेकंड रुक जाए जरा, आप आप कह रहे हैं बल्ले का निशान दे मियां साहब, एक सेकंड रुक जाए, एक सेकंड, एक सेकंड सर, एक एक करके चलते हैं, एक एक मियां साहब एक सेकंड, मैं आप सारी बातें सुनूंगा आपकी, जरा आप ही सुन लें।
और अगर एक सेकंड, एक सेकंड, मेरी बात मुकम्मल, एक एक जुमला, एक जुमला, एक जुमले की इजाजत दें। एक
आप कहते हैं आज बल्ले का निशान दें उसको,
पेशावर हाई का फैसला आया है वो electioncommission के इख्तियार पर हमले के मुतरादिफ है।
यहाँ पर इदारों के अंदर मखसूस किस्म के फैसले कुछ लोग करते हैं जिनसे सियासत की बू आती है।
कभी बल्ला जा रहा है, कभी बल्ला आ रहा है, क्या मजाक बनाया हुआ है ये।
सर ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਬੱਲਾ ਜਾਏ, ਐਸੀ ਐਸੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, क्योंकि आप तो इस आप लोगों ने तो बयानबाजी शुरू कर दी अदालतों के खिलाफ जब बल्ला वापस आया था।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, एक सेकंड यार, और यार काशिफ सेकंड, काशिफ इस तरह नहीं, मैं आपको यह कहने लगा हूं कि मैंने कहा, कहा था और कह रहा हूं कि बल्ला जा रहा है, बल्ला आ रहा है।
तो
ओ भाई, अगर आपने कोई कानून बनाया है उस पर अमल होते हुए आपका बल्ला आपसे छिन रहा है, जिस तरह के शेर छिन गया था, आप ये नहीं कह सकते कि यह कानून गलत है। और अगर कानून के मुताबिक नहीं हुआ तो उनको बल्ला मिलना चाहिए।
मैंने नहीं कहा, मैं तो सिर्फ आप जब कहते हैं सर, जब आप कहते हैं बल्ला दो तो मैं कहता हूं जब बल्ला देते हैं तो आप लोग रोला डाल देते हैं कि बल्ला क्यों दिया, आप तो बल्ले से ही डरते हैं कि बल्ला होना ही नहीं चाहिए।
नहीं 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 ना ना यार भाई मेरे एक सेकंड, मैं बल्ले जिसकी बात कर रहा हूं ना, मैं अगर आपसे यह कह रहा हूं कि अगर 9-10 मई का वाकया नहीं हुआ तो उसको खोलें भाई। ए,
और मेरी बात सुने, उसे लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे होगी मियां साहब? वो तो अगर 9-10 मई पे फैसला हो भी जाए तो की फर्क पड़ता है, वो तो अंदर है, और कितना अंदर डालेंगे।
हाँ, अब आ जाए लेवल प्लेइंग, एक सेकंड, इस पे मैं ये आपसे गुजारिश करना चाहता हूं कि 2024 में इंतखाबात होने जा रहे हैं।
पाकिस्तानी 25 करोड़ अवाम है, उनको ये पता चलना चाहिए कि मैं मासूम हूं, मैं सिसिलियन माफिया हूं, मैं गद्दार हूं या मैं पाकिस्तान का खैरख्वाह हूं। 9-10 मई को वाकया करने के बावजूद कौम ये सुनना चाहती है ताकि आजादाना तौर पे वो अपना वोट कास्ट कर, करें।
सर कौम ये फैसला कर देगी आपके लिए 8 फरवरी।
ये सुन के कि ये काशिफ, काशिफ अब्बासी साहब ज्यादा मुहिब्बे वतन है, जावेद लतीफ जो है वो इंडियन नवाज है।
सर कहा कि imran khan की सहूलतकारी आज भी हो रही है, कौन कर रहा है?
यस, मुझे ये बताएं कि अगर जेल के अंदर भी उसको धमकियां देने के बावजूद, लड़ाई झगड़ा करने के बावजूद, गालियां देने के बावजूद, अपनी मर्जी के फैसले के लिए दबाव डालने के बावजूद कोई अदारा हरकत में नहीं आता, तो मैं इसको सहूलतकारी ना कहूं? और मैं कुछ भी नहीं करता था और मेरे पे एफ I R करके आप मुझे गिरफ्तार कर देते थे, गद्दार बना देते थे, तो फिर ये भी ना चीखें, ये भी ना चीखें कि हमारे साथ जो है वो जुल्म हो रहा है।
सर वैसे आप एक तरफ ये बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपने कहा सुप्रीम कोर्ट पे हमने हमला किया। सर आप ही ने कहा ना सुप्रीम कोर्ट पे हमने हमला किया मियां साहब। सर वैसे मेरा ख्याल है ये बताएं, सुप्रीम कोर्ट, आपने कहा सुप्रीम कोर्ट पर हमला हुआ, दो तीन शीशे टूटे, जरा ये फुटेज देखे सुप्रीम कोर्ट पे हमले की, जजों को भागना पड़ा वहां से, ये इस टाइम स्क्रीन पे चल रही है, आपका पूरा उधर चला गया मुस्लिम लीग नून का ग्रोह। इसमें तो अगर आप कहते हैं कि जो भी हो उस पर लीडरशिप को घर जाना चाहिए, इसमें तो मियां साहब को नाअहल हो जाना चाहिए था कि मुस्लिम लीग नून ने सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया, लेकिन चलें इसको भी छोड़ दें।
अच्छा एक सेकंड, नहीं नहीं रुक जाएं, रुक जाएं। काशिफ, आप मुझे ये बताएं अपनी दयानतदारी से, आपके पास फुटेज है तो वो चलाएं, वरना मैं आपको भिजवाता हूं। मुझे ये बताएं कि सुप्रीम कोर्ट पर दाखिल ये नहीं हुए थे
हुए थे,
और क्या वहां इन्होंने कब्जा नहीं किया था? रात 12 बजे कोर्ट नहीं खुली थी? और फिर मुझे ये बताएं, जुडिशियल कॉम्प्लेक्स पे मुसल्ला लोगों ने कब्जा किया था या नहीं? इसकी फुटेज भी लोगों को दिखाएं। और फिर ये बताएं सुप्रीम कोर्ट पर एक सेकंड, एक सेकंड, एक मेरे भाई, एक सेकंड मेरे भाई, मेरे भाई, मेरी अर्ज सुन लें, मेरी
कब्जा नहीं किया था सर, ये ये थोड़ा सा ज्यादा उसकी कोई फुटेज मौजूद नहीं है कि मुसल्ला लोगों ने किया, लोग मौजूद थे। सर मेरे पास टाइम कम है ना, एक एक करके चलते हैं आगे जरा सर, क्योंकि आप ये खबरें आई है ना, ये एक चैनल पे खबर चली कि धमकियां दी गई हैं, हो सकता है कहा हो कि मैं आर्टिकल छह के तहत मुकदमा चलाऊंगा।
ए,
ये तो वैसे ही है जैसे आप किसी को कहें सरकारी मुलाजिम को कि अगर तुमने ये किया तो मैं तुम्हारे खिलाफ मुकदमा करूंगा।
अच्छा एक सेकंड काशिफ, एक सेकंड मेरे भाई काशिफ, मैं अच्छा अगर अगर पहले आप
लेकिन एक चीज सर, बड़े बड़े सवाल आपसे पूछने, मेरे पास वक्त बहुत है, मुझे एक बात बता दें मियां साहब, ये बताएं, आपने कहा कि imran khan के लिए वही काम हो रहा है जो दो हजार ग्यारह में हो रहा था, क्या हो रहा है, कौन सा इदारा काम? आप कहते हैं सुप्रीम कोर्ट imran khan की हिमायत कर रही
मैं मैं आज भी ये कह रहा हूं, मैं जब कहता हूं ना कि सहूलतकारी imran khan को आज भी मयस्सर है, और मैं जो 16 माह की हुकूमत थी मैं उसमें भी कहता था, तो आप जैसे, आपसे मुराद आप जैसे मेरे इंतहाई काबिल एहतराम लोग कहते थे वो सहूलतकारी कितने हो रही है भाई, तुसी हुकूमत का हिस्सा जे दसो ना कौन सहूलतकारी कर रहा है। फिर 9-10 मई को एक अदारे ने जब खुद एहतसाबी अपने अंदर की तो 18-20 लोगों को सजा नहीं मिली।
है।
इसी तरह एक सेकंड, अब दूसरा अदारा, अब दूसरा अदारा जिसका आप जिक्र कर, एक सेकंड,
सो आप ये कह रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट में आज भी लोग मौजूद हैं जो सहूलतकारी कर रहे हैं।
अब आ जाए चकवाल के भाई का, चकवाल के भाई जो हैं,
सर एक आखिरी सवाल, मैंने ब्रेक लेनी ना सर, मियां साहब मैंने ब्रेक लेनी, मुझे बताएं मियां साहब को हटाने की आप आलमी साजिश हुई थी आपने कहा,
बिल्कुल बिल्कुल मैं आज भी कह रहा हूं, जुल्फिकार अली भुट्टो को, जुल्फिकार अली भुट्टो को, एक सेकंड यार, नहीं नहीं, मियां साहब को भी मियां साहब ने भी जब एटमी धमाके किए थे, पाकिस्तान को दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाया था, उस वक्त भी आलमी साजिश जो पाकिस्तान को स्टेबल नहीं, एक सेकंड, और 2017 में भी, 2017 में भी nawaz sharief को सी पैक पाकिस्तान को देने की सजा दी गई, दी थी, उन उन कुव्वतों ने दी और हमारे लोग साथ शामिल थे।
अमेरिका ने अमेरिका ने की थी? Sir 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 Bhutto पे ना जाए सर, मुझे मियां साहब का बताएं सर, अमेरिका ने की थी? सर मुझे ये बताएं, क्या जब 2017 में मियां nawaz sharief को निकाला गया उस वक्त उस वक्त साजिश हुई है? किसने दी? किसने दी? किस कुव्वत ने?
बहुत से मुहर्रिकात जो थे वो सारे मिल के इंतकाम में अंधे हो गए, इंतकाम में अंधे हो गए और nawaz sharief को निकाल के आज पाकिस्तान गर्दाब में फंसा हुआ है।
अमेरिका शामिल है उसमें सर? मियां साहब अमेरिका शामिल है उसमें?
आज भी कोई बताए ना क्यों नहीं निकल रहा ये पाकिस्तान?
सर मेरी एक बात सुने मियां साहब, मुझे सवाल का जवाब दे दे, मैंने प्रोग्राम क्लोज कर देना यहां पे।
और nawaz sharief को कोई खुशी से नहीं लेके आया, ये भी बात आपको कह दूं, nawaz sharief को आज भी nawaz sharief को कोई खुशी से नहीं कबूल कर रहा।
मुझे बताएं क्या अमेरिका शामिल है साजिश में?
nawaz sharief मजबूरी है, nawaz sharief के बगैर पाकिस्तान इस गर्दाब से नहीं निकल पा रहा।
<laughs> वो मजबूरी किसी और वजह से। सर ये बताएं अमेरिका साजिश में शामिल है?
मैं, मैंने जो कहना था आपको कह दिया।
मैं आपका
नाज़रीन, काशिफ अब्बासी ने बिल्कुल ठीक कहा कि एक तरफ आप मुझे कहते हैं कि imran khan को बल्ला दो, इसको कंपेन करने की भी इजाज़त दो, जबकि दूसरी तरफ ये आप ही का बयान है जो आप कह रहे हैं कि कभी बल्ला देते हैं कभी बल्ला छीनते हैं। ये क्या मजाक हो रहा है? काशिफ अब्बासी ने मियाँ जावेद लतीफ़ से कहा कि आज आप इस बात का इकरार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि 2017 में nawaz sharief को अमेरिका और एस्टेब्लिशमेंट ने मिल के साजिश की और nawaz sharief को निकाला। यही बात आज imran khan कह रहा है कि मेरे ख़िलाफ़ साजिश हुई और अमेरिका ने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर मेरी हुकूमत गिराई। तो इस बात पर आप कहते हैं कि imran khan गद्दार है, इस पर गद्दारी का मुकदमा किया जाए। जब आपकी बारी आती है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ साजिश होती है। यहाँ आपको imran khan की तरफ साजिश नज़र क्यों नहीं आती? आप imran khan के पीछे क्यों पड़े हैं? आप ये भी कह रहे हैं कि 8 फरवरी से पहले पहले imran khan को 9 मई के वाक़े में इबरतनाक सज़ा दी जाए ताकि कौम को पता चले कि ये मुल्क का गद्दार है और तब ही साफ़ और शफाफ इलेक्शन हो सकते हैं। काशिफ अब्बासी ने कहा कि वो तो जेल में पड़ा है, उसकी सज़ा से इलेक्शन के फेयर होने का क्या ताल्लुक है। नाज़रीन, हकीकत यह है कि सब imran khan की मकबूलियत से ये इतने ज़्यादा खौफज़दा हैं। इन्हें इस बात का बखूबी इल्म है कि अगर imran khan जेल में रहा तब भी imran khan जेल में रहकर भी अपनी पार्टी को इलेक्शन जितवा लेगा और इनको इबरतनाक शिकस्त होगी, क्योंकि इस वक्त मकबूलियत सारी की सारी imran khan की है और imran khan के साथ 90% अवाम खड़ी है। ये चाहते हैं कि सबसे पहले imran khan को ठिकाने लगाया जाए तब इलेक्शन हो।
और जब ये हर तरह से नाकाम हो चुके हैं तो अब ये सेनेट से करारदाद मंजूर करवा कर ले आए हैं ताकि इलेक्शन डिले करवा सकें, क्योंकि इन्हें अब कोई और रास्ता नज़र नहीं आता। मगर अब सारी ज़िम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट पर आयद होती है कि वो आठ फरवरी को साफ़ और शफाफ इलेक्शन करवाएं। नाज़रीन, आपका क्या ख़्याल है, आठ फरवरी को इलेक्शन होंगे या नहीं? आप अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करें। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।